तो चलिए भाई आज से हम शुरू करते हैं हमारा नेक्स्ट लेक्चर, जिसके अंदर मैं बात करूंगा मैं एक नए सब्जेक्ट को लेकर जो कि आपके इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स हैं उनका एक बेस तैयार करता हुआ चलेगा। देखिए आप मानेंगे देखेंगे कि जब हम यहाँ पर बातें करेंगे इस NETWOK THEORY को लेकर तो आपके दो से तीन सब्जेक्ट से कवर करता है। जैसे NETWOK THEORY अपने आप में एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, NETWOK THEORY आता सबको है, लेकिन जब क्वेश्चन करने बैठते हैं तो आपको ये लगता है कि हर क्वेश्चन जो नया आया हुआ है उसके अंदर में कुछ ना कुछ आपको नई टेक्निक यूज करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप देखेंगे तो सभी का हमारे पास में अगर आपको अच्छे से उसका कंसेप्ट समझ में आता है, कंसेप्ट अगर उसका समझ लेते हैं तो NETWOK THEORY का चाहे कितने क्वेश्चन एग्जामिनर आपको घुमा कर दे दे, आप इजीली उनको क्रैक कर लोगे। फिर बात करूं NETWOK THEORY के साथ साथ में ये आपका तैयार करता है एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स अगर आप ये मानो कि आपको ईडीसी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस सर्किट जो जिसके अंदर में आपका मोसफेट या फिर जेफेट वगैरह या फिर बीजेटी वगैरह आते हैं, इनका अगर बेसिक नॉलेज है तो ये आप इंप्लीमेंट करोगे एनालॉग में, और एनालॉग में जब ये इंप्लीमेंट कर दोगे उनके ओपन सर्किट या क्लोज सर्किट या जो उसके इक्विवेलेंट सर्किट्स हैं उनके रूप में, तो ये पूरा जो एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स है ये टोटली आपका कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर में, NETWOK THEORY के अंदर में। तो आप ये मानो कि आपका NETWOK THEORY और एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, और एनालॉग को कनेक्ट करवाने के लिए बीच में एक ब्रिज का काम कौन करेगा, वो आपका ईडीसी तैयार करता है, जिसका आप लोगों ने वीडियोस देख भी लिए होंगे। और जो यहाँ पर लेक्चर्स करवाए जाएंगे उनका पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आप जाकर ज्वाइन भी कर सकते हैं, जिसका नंबर रहेगा nine four one six eight seven eight four zero two, या फिर इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोगों को मिल जाएगा, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये मैं यहाँ पर बात करूं कि आप चाहे कोई भी NCRTC का एग्जाम हो या फिर आपका वन डे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से, सबके लिए आपकी ये क्लास है वो NETWOK THEORY जो है वो बेनिफिशियल रहेगी किसी भी ब्रांच में, चाहे आप इलेक्ट्रॉनिक्स में हो या फिर आप लोग इलेक्ट्रिकल के अंदर में हो। अब इसके बाद में और कहां पर जरूरत पड़ेगी NETWOK THEORY की, हमारी जरूरत पड़ जाती है कंट्रोल सिस्टम के अंदर में भी। कंट्रोल सिस्टम के अंदर में भी आप लोग देखेंगे कि इन्हीं का जो थ्योरम्स हैं या फिर जो हमारे पास में किस तरह से सर्किट को हम रिड्यूस करते हैं, उन सब चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है। अब बात करें कि किस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको स्टडी करनी पड़ेगी, मैं उसी के ऊपर मैं आज आप लोगों से इस लेक्चर नंबर वन के अंदर में बात कर रहा हूँ। तो क्या हमारा SYLLABUS होता है, पहली चीज तो ये कि NETWOK THEORY को हमें क्या किस वे में पढ़ना होता है। तो NETWOK THEORY को हमने टोटल सेवन यूनिट्स के अंदर में डिफाइन किया हुआ होता है। पहली जो यूनिट होती है इसके अंदर में हम उसको जानते हैं basic of network analysis. Basic of network analysis के अंदर में क्या-क्या पढ़ना होता है, बेसिक ऑफ नेटवर्क एनालिसिस, और कौन सा आपके एग्जाम के लिए ज्यादा वेटेज रखेगा उसके ऊपर में मैं डिस्कस करूंगा। तो ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि आप अगर, अ, केवल GATE को उठा लूं मैं, तो GATE के अंदर में अभी तक इसके अंदर में लगभग इकसठ क्वेश्चंस आए हुए हैं। और होता क्या है इसके अंदर, बेसिक आपको जो नॉलेज होती है सर्किट को किस तरह से आप सीरीज के अंदर में है या फिर पैरेलल के अंदर में है, और किस तरह से आप उसको केवीएल लगाकर या फिर केसीएल लगाकर या फिर मैश लूप, मैश लगाकर या फिर लूप वगैरह लगाकर कैसे आप इसको सोल्व कर सकते हैं, वो सारा चीज हमारे पास में बेसिक ऑफ नेटवर्क एनालिसिस के अंदर में चलेगा। तो प-, इसके बाद में जो लेक्चर आएगा मेरा वो उसके अंदर में एक या दो क्लासेस के अंदर में ये पूरा जो आपका बेसिक नेटवर्क एनालिसिस है देखिए NETWOK THEORY अगर आपको पढ़नी होती ना तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर में क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं। अब मान लो आपको मैं थ्योरी पढ़ा दूं और आप क्वेश्चन लगाओ ना तो फिर वो आपको समझ में नहीं आएगी, क्योंकि बताएं ना कि हर क्वेश्चन नया दिखेगा आप लोगों को। तो आपको बेसिक कंसेप्ट्स के ऊपर में चलते हुए ये आपकी एक रिदम पकड़नी है, एक अच्छे से उसको एनालिसिस करना है क्वेश्चंस को, और उसके बाद में आपको सोल्व आउट करते हुए चलना है। अच्छा जी, नेक्स्ट मैं बात करता हूँ इसके अंदर में जो दूसरा टॉपिक मेरे पास में रखा हुआ है वो है हमारे पास में साइनोसॉइडल साइनोसॉइडल स्टडी स्टेट्स को हम पढ़ते हैं। देखिए आप लोगों ने अपने इंजीनियरिंग में डिप्लोमा के अंदर में कहीं ना कहीं इन चीज़ों को पढ़ा है, लेकिन किसी और नाम से पढ़ा होगा। तो साइनोसॉइडल स्टडी स्टेट का मतलब क्या होता है कि इसके अंदर में हमें पढ़ना होता है बेसिकली स्टार कनेक्शंस के बारे में, या फिर मेरे पास में डेल्टा कनेक्शंस होते हैं, इनको कैसे सोल्व करेंगे। और ये मैं बता दूं आप लोगों को, ये दोनों टॉपिक इतने इंपॉर्टेंट है कि इनके ऊपर में अभी तक 52 क्वेश्चंस इसके अंदर में बन चुके हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आपका NCRTC का एग्जाम हो या फिर कोई GATE एग्जाम या वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा। तो स्टार डेल्टा कनेक्शंस के ऊपर में होने को तो एक छोटा सा कंसेप्ट है, लेकिन इसके ऊपर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आप लोगों को बना दिए जाते हैं। और ये कहीं ना कहीं आपको एक बड़ा सारा सर्किट दे देगा, उसके अंदर में कैसे आपको यूज़ करना है उसका आप लोगों को टेक्निक आनी चाहिए कि कब हमें दिखेगा नहीं स्टार डेल्टा, लेकिन हमें उसके अंदर में किस तरह से उसको कन्वर्ट करना है, वो भी चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी यहाँ पर। थर्ड मैं बात करूँ आप लोगों के टॉपिक जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको इसी नाम से आप लोगों ने जाना है, NETWOK THEOREM के नाम से। तो नेटवर्क थ्योरम्स के अंदर में आप लोगों को क्या पढ़ना होता है भाई, नेटवर्क थ्योरम्स के अंदर में बेसिकली आपको देखना होता है मैक्सिमम पावर थ्योरम। सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन इसके ऊपर में कि जो मेरे पास में मैक्सिमम पावर जो है कोई भी सर्किट के अंदर में कब होती है, और इसके अंदर में अलग अलग केसेस बनते हैं। मान लो मेरे पास में आ, किसी के अंदर में रेजिस्टेंस है, इंडक्टर है या फिर कैपेसिटर है तो कितनी मैक्सिमम पावर होगी, इंडक्टर और कैपेसिटर है तो कितनी मैक्सिमम पावर होगी। तो इसके अंदर में हमारे पास में पूरा चीज़ें इसके अंदर में देखनी होती है। साथ ही साथ इसके अंदर में बात करूं मैं जो थ्योरम्स है, जैसे मेरे पास में थेवेनिन थ्योरम होगी या फिर नॉर्टन थ्योरम होगी, ये तीनों चारों थ्योरम्स आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और साथ ही साथ आप लोगों को मैं बता दूं इसके अंदर में जो हमारे पास में साइनोसॉइडल स्टेट है, इसके अंदर में आपको जो हमारे पास में रेजोनेंस है वो भी देखने को मिल जाती है। पैरामीटर्स किस फ्रिक्वेंसी पे काम करेंगे वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी इसके अंदर में। फोर्थ टॉपिक की बात करूं मैं तो ट्रांजिएंट एनालिसिस है। ट्रांजिएंट एनालिसिस अगर देखें कि वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तो इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, लेकिन अगर आप IES की प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसके अंदर में तो आपको कंफर्म है कि इससे दो से तीन क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन ट्रांजिएंट जो है अगर ये किसी को समझ में आ जाता है तो आप ये मानो कि आपको कंट्रोल सिस्टम भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और इसको मैं ट्रांजिएंट सिस्टम जो एनालिसिस है इसको बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोगों को कवर करवाऊंगा, चाहे आपका ऑब्जेक्टिव हो या फिर आपका जो मेरे पास में कन्वेंशनल पेपर हो जिसके अंदर में आपको राइटिंग करनी होगी, किस तरह से आपको क्वेश्चंस को सोल्व करना होगा, वो सारी अप्रोच आपको लोगों को बताई जाएगी। और ट्रांजिएंट एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए यहाँ रहेगा, तो इसको भी आपको छोड़ना नहीं है, करना जरूर है। इसके अंदर में जो वन डे कॉम्पिटिटिव होंगे उनके अंदर में थोड़े सिंपल लेवल के क्वेश्चन आते हैं, लेकिन IES के अंदर में इसके ऊपर में वेटेज बहुत ज़्यादा होता है।
फिर बात करूं मैं आपके साथ में फिफ्थ जो टॉपिक आता है, two port note, two port network. Two port network सबको लगता है कि बहुत ईजी है, लेकिन जब क्वेश्चन बनता है ना इसके अंदर में तो आपके दिमाग को घुमा देता है। तो नेटवर्क इसके अंदर में टू पोर्ट नेटवर्क की क्या अप्रोच रहनी चाहिए वो सारी चीज़ें बताएंगे। बेसिकली इसके अंदर में क्या क्या कवर होता है, जैसे हमारे पास में जेड पैरामीटर हो गया, या फिर मेरे पास में वाई पैरामीटर हो गया, या फिर A B C D parameters हो गए, या फिर एच पैरामीटर्स हो गए, ये सारे पैरामीटर्स इसके अंदर में आपको टू पोर्ट नेटवर्क के अंदर में कवर होते हैं। तो इन सब की अप्रोच आपको बताई जाएगी किस तरह से किस लेवल तक एग्जामिनर जो है वो आपके क्वेश्चंस को घुमा सकता है, वो सारे यहाँ पर क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, प्रीवियस पेपर्स के साथ में आपको करवाया जाएगा, जो प्रीवियस क्वेश्चंस आए हुए उनके भी। फिर बात करूं मैं आप लोगों के साथ में जो सिक्स टॉपिक है, हालांकि कहने को तो ये हमारे पास में NETWOK THEORY में हमें पढ़ाया जा, जरूर जाता है, लेकिन आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर में देखेंगे तो बहुत कम इसके क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। केवल अगर मैं GATE की बात करूं तो अभी तक इसके अंदर में 2007 में लास्ट क्वेश्चन आया हुआ था, उसके बाद से इसके अंदर में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया। यानी कि आप देखो कि 2007 से और टिल डेट अभी तक तो कोई क्वेश्चन इसके अंदर पूछा नहीं गया है। तो ये मान भी सकते हैं आपको थोड़ा बहुत इसके अंदर बेसिक जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि जो पीएसयू एग्जाम्स होते हैं वो इसके ऊपर में ज़्यादा फोकस करते हैं। इसके बेसिक जो चीज़ें होती है, कितने नंबर ऑफ ट्रीज होंगे या फिर ये सारी चीज़ें उसके अंदर में देखने को मिलेंगी, वो भी मैं आप लोगों को करवा दूंगा, एक एक लेक्चर के अंदर में सारा कवर हो जाएगा ये। और सेवन्थ जो मेरे पास में चैप्टर है जिस जो कि बिल्कुल आउटडेटेड हो चुका है नॉर्मल डेज में, आ, क्योंकि उसको हमने बेसिक हम पढ़ते हैं जाकर दोबारा से है तो हमारे पास में SYLLABUS के अंदर में इंक्लूडेड, लेकिन उसको मैं ज़्यादातर आप लोगों को सिग्नल सिस्टम के अंदर में पढ़ा देता हूँ। चाहे आप लोगों के पास में जो मेरे पास में लेप्लास ट्रांसफर रही हो या फिर मेरे पास में फोरियर ट्रांसफॉर्म रही हो, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो कुल मिला के मैं कहूँ कि आप लोगों के लिए जो वेटेज रखेगा यहाँ पर आपके इस एग्जाम के लिए, वो ये तीन टॉपिक बहुत ज़्यादा रखेंगे आपके बेसिक ऑफ नेटवर्क एनालिसिस, यानी कि आपको केवीएल केसीएल लगाना आना चाहिए। देखिए केवीएल केसीएल नॉर्मली आप लोग जब अपने कॉलेज लाइफ के अंदर में थे तो आप लोगों ने इन क्वेश्चंस को किया होगा, लेकिन क्या अप्रोच रहनी चाहिए थी, कैसे हमें पता लगे कि हमें इसके अंदर में केवीएल से सोल्व करना है या फिर केसीएल से सोल्व करना है, या डिपेंडेंट सोर्स मेरे को दे दिया तो मेरी क्या अप्रोच रहने वाली है। क्योंकि क्वेश्चंस आज लोग आजकल आप लोग देखेंगे कि डिपेंडेंट सोर्सेज को लेकर ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, तो वो आप लोगों को किस तरह से अप्रोच रखनी है वो सारी चीज़ें यहाँ पर करवाऊंगा मैं। फिर बात करूँ मैं स्टार डेल्टा, बहुत important star delta one day competitive exams के लिए। क्वेश्चन के अंदर में आपको पहचानना होगा, आपको दिखेगा नहीं डायरेक्टली कि भाई स्टार बना हुआ है या डेल्टा बना हुआ है, ये इस तरह से नहीं बना के दे देगा आपको, लो भाई स्टार बना, ये मैंने डेल्टा बना दिया या फिर आपको स्टार बना दिया। आपको उसके अंदर में एनालिसिस करना पड़ेगा, उसकी अप्रोच उस लेवल तक लेके जानी पड़ेगी कि वो सर्किट आपका स्टार या डेल्टा में बन जाए। फिर आपको एज पर सीरीज और पैरेलल कनेक्शंस कैसे कर पाओगे, तो उसके लिए आपको इसको कन्वर्जन आना बहुत जरूरी हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर में कवर करेंगे। और तीसरा जो इसके अंदर में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो NETWOK THEOREMS है, और उसके अंदर में भी मैक्सिमम पावर थ्योरम सबसे ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगी। और ये आप लोगों को टू पोर्ट नेटवर्क बेसिक पता होना चाहिए और क्या अप्रोच आप लोगों की रहनी चाहिए क्वेश्चंस को सोल्व करने की, वो चीज़ यहाँ पर मैं कवर करवाऊंगा। तो ये तो बात थी भाई मेरे पास में NETWOK THEORY का जो SYLLABUS था उसको लेकर। और नेक्स्ट जो लेक्चर रहेगा उसके अंदर में मैं अपना पहला टॉपिक जो कि बेसिक ऑफ नेटवर्क एनालिसिस है, जिसमें आपका बेसिक केवीएल और केसीएल है, इंडक्टर है, कैपेसिटर है, रेजिस्टर है, इनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं उन सबको डिस्कस करूंगा मैं। और फिर मैं बता दूं आप लोगों को कि भाई आप लोगों को NETWOK THEORY, अगर कोई भी इंजीनियरिंग सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं, एनालॉग या फिर आप ईडीसी या फिर कंट्रोल सिस्टम है, इनको पढ़ने से पहले हमेशा कोशिश करना कि NETWOK THEORY ही पढ़ें। इस सीक्वेंस के अंदर में आप पढ़ेंगे NETWOK THEORY, फिर आप ईडीसी पढ़ेंगे, फिर आप लोग एनालॉग पढ़ेंगे और लास्ट में आप लोग कंट्रोल सिस्टम पढ़ेंगे। तो आप ये मानेंगे कि आप लोग का जो अप्रोच रहेगा क्वेश्चंस को सोल्व करने का, या कहूँ कि एफिशिएंसी रहेगी आपके क्वेश्चंस को सोल्व करने की, वो मच बेटर रहेगी as compare to other person जो कि एक सिक्वेंशियली इस तरह से काम नहीं कर रहा होगा। ठीक है जी, फिर मिल-, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में। बाकी आप लोग जुड़ना चाहें, जो भी आपका भाई बंधु जुड़ना चाहे, आप उनको, अ, बड़ी खुशी के साथ में वो जुड़ सकते हैं। आप लोगों को बता दूं कि जो Telegram Channel है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और व्हाट्सअप पे भी आपको कोई क्वेरी होती है तो यहाँ पर आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं। ठीक है जी, nine four one six eight seven eight four zero two इस नंबर पर आप किसी भी टाइम पे इसको मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सअप के ऊपर में। चलो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में। Thank you so much.